हरे कृष्णा, राधे राधे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बुध प्रदोष की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। जब प्रदोष व्रत बुधवार के दिन पड़ जाए, तब उसे बुध प्रदोष व्रत कहा जाता है। प्रदोष व्रत हर महीने के दोनों पक्षों की त्रयोदशी के दिन रखा जाता है। आइए शुरू करते हैं बुध प्रदोष की व्रत कथा। बहुत समय पहले की बात है, एक लड़के का नया नया विवाह हुआ था। विवाह के बाद वह पहली बार अपने ससुराल जाता है अपनी पत्नी को विदा कराने, लेकिन उसे ध्यान नहीं रहता और वो दिन बुधवार का दिन होता है। जब वह अपनी पत्नी के विदा कराने की बात कहता है, तब उसकी सास मना कर देती है और कहती है, आज बुधवार है और आज मैं अपनी बेटी को विदा नहीं करूंगी, क्योंकि बुधवार के दिन बेटी की विदाई नहीं करती, इसे शुभ नहीं माना जाता। लेकिन वह लड़का नहीं मानता और ज़बरदस्ती करके अपनी पत्नी को विदा करा के चलने लगता है। अभी वह गांव से थोड़ी ही दूर पर निकला था कि उसकी पत्नी को बहुत ज़ोर से प्यास लगती है और वह कहती है कि मुझे बहुत ज़ोर से प्यास लग रही है, मुझे पानी पीना है। तब वह कहता है, तुम यहीं ठहरो, मैं तुम्हारे लिए पानी लेकर आता हूँ। थोड़ी दूर घूमने के बाद उसे एक कुआं दिखाई देता है। वह उसमें से पानी लेता है और अपनी पत्नी के पास वापस आने लगता है। जब वह वापस आता है तब वहाँ का नज़ारा देखकर तो वह दंग रह जाता है। उसकी पत्नी एक और आदमी के साथ हंस हंसकर बातें कर रही थी और उसकी पत्नी के हाथ में जल का पात्र था जिसमें से वह पानी पी रही थी। यह सब देखकर उसे बहुत ज़ोर से गुस्सा आता है। वह अपनी पत्नी के पास जाता है और उससे पूछता है, ये तुम क्या कर रही हो? लेकिन वहाँ जाकर तो वह और भी हैरान रह जाता है, क्योंकि उसकी पत्नी जिस आदमी से बातें कर रही होती है वह बिल्कुल उसी की शक्ल का होता है, उसका हमशक्ल होता है, जैसे कि उसका ही जुड़वा भाई हो। वह स्त्री भी दो एक जैसी शक्ल के आदमियों को देखकर हैरान परेशान हो जाती है। उसे समझ नहीं आता कि किसे अपना पति कहे। तब वे दोनों आदमी उस स्त्री के लिए झगड़ने लगते हैं। एक कहता है कि मैं इसका पति हूँ, दूसरा कहता है कि नहीं, मैं इसका पति हूँ। उन दोनों की लड़ाई झगड़े की आवाज़ से वहाँ पर भीड़ इकट्ठा होना शुरू हो जाती है। उसकी लड़ाई झगड़े की खबर उसके ससुराल तक भी पहुँचती है और वे लोग भी वहाँ पर आ जाते हैं। उसकी सास एक जैसे दो आदमियों को देखकर सब नज़ारा समझ जाती है कि यह बुधदेव की माया है। बुधवार को विदा कराने के कारण बुधदेव नाराज हो गए हैं और इस लड़के को अपनी माया दिखा रहे हैं। वह उस लड़के से कहती है कि मैं इसीलिए तुम्हें मना कर रही थी कि बुधवार के दिन तुम बेटी विदा कराकर मत लेकर जाओ, लेकिन तुम नहीं माने।
अब वह लड़का बहुत परेशान हो चुका था। वह अपनी सास के चरणों में गिर जाता है और कहता है, मुझे माफ़ कर दीजिए, यह सब मेरी ही गलती है। मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। मैं कसम खाता हूँ कि मैं जीवन में ऐसी गलती दोबारा फिर कभी नहीं करूँगा। भगवान से वह प्रार्थना करता है कि हे भगवान, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। अब आप मुझ पर कृपा करें और अपनी यह माया समेट लें। भगवान उसकी प्रार्थना सुन लेते हैं। भगवान को उस पर दया आ जाती है। थोड़ी देर बाद वह देखता है कि वह दूसरा हमशक्ल आदमी खुद ब खुद वहां से गायब हो जाता है। दोनों पति पत्नी सकुशल अपने नगर में पहुंच जाते हैं। दोनों पति पत्नी मिलकर pradosh vrat रखना आरंभ कर देते हैं। जो कोई भी व्यक्ति श्रद्धा और विश्वास के साथ भगवान भोलेनाथ की पूजा करता है, त्रयोदशी के दिन pradosh vrat को करता है, उसकी सभी मनोकामनाएं भगवान भोलेनाथ पूरी करते हैं। माता पार्वती और भगवान भोलेनाथ की कृपा से उसके जीवन में कभी कोई संकट नहीं आता। बोलिए भगवान शंकर की जय, माता पार्वती की जय, हर हर महादेव।